नमस्कार, ऐतिहासिक तथ्यों पर आधारित श्रृंखला sach ka saamna में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकेश कुमार। दोस्तों, इसमें कोई संदेह नहीं है, कोई विवाद नहीं है, कोई दो मत नहीं है कि नेताजी SUBHASH CHANDRA BOSE का योगदान हमारी आज़ादी की लड़ाई में अभूतपूर्व था, बेमिसाल था। उन्होंने जिस तरह से बाहर जाकर सेना खड़ी की और फिर उससे आक्रमण किया, अंग्रेजों के खिलाफ मुकाबला किया, वो अपने हिसाब से बहुत ही अद्भुत कारनामा था। लेकिन दिक्कत यह है कि वर्तमान सरकार और उससे जुड़े जो संगठन है, पार्टी है, वो नेताजी को इस तरह से प्रस्तुत करने में लगी है जैसे वो कोई हिंदू नेता थे या उनकी जो विचारधारा है दोनों की एक जैसी थी। और वो इस बहाने ये भी कर रही है कि गांधी नेहरू के मुकाबले उन्हें और बड़ा नेता दिखाने की कोशिश कर रही है। हम सब जानते हैं कि संघ परिवार के पास अपना कोई बड़ा नेता नहीं है आजादी की लड़ाई का, इसलिए वो इधर उधर से कुछ कुछ नेता उठाकर अपना जताने की कोशिश करती रही है। लेकिन इस मामले में कई प्रश्न उठ खड़े हुए हैं कि आखिरकार नेताजी SUBHASH CHANDRA BOSE हिंदू राष्ट्र के बारे में क्या सोचते थे, उन्हें हिंदुत्व के बारे में उनकी अवधारणा क्या थी, वो इसे किस तरह के राष्ट्रवाद के खांचे में रखते थे, उसको वो इस देश के लिए, इस देश के अवाम के लिए कितना हितकारी मानते थे। ये कुछ प्रश्न हैं जिनके सवाल, जिनके जवाब हम आज खोजने की कोशिश करेंगे और इसके लिए हमारे साथ हैं जाने माने सामाजिक कार्यकर्ता और इतिहास के जानकार प्रोफेसर राम पुनियानी। तो प्रोफेसर पुनियानी, कार्यक्रम में आपका सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
मेरा पहला सवाल सीधा सा ये है कि SUBHASH CHANDRA BOSE की जो कुर्बानी थी, जो उनका कद है, उस मामले में कोई कहीं कोई दो मत नहीं है। सब जानते हैं कि उन्होंने कितना बड़ा काम किया और उनके नेहरू और गांधी से मतभेद भी जो थे वो कितने थे और किस रूप में उनके संबंध थे, इनके बारे में भी हम बात कर चुके हैं। लेकिन ये जो हिंदुत्व का सवाल है, हम चाहते हैं इस पर रोशनी डालें कि हिंदुत्व के बारे में उनकी क्या धारणा थी, उन्होंने क्या लिखा, पढ़ा और बोला इसके बारे में।
जी। अ, देखिए, जहाँ तक SUBHASH CHANDRA BOSE का सवाल है, आपने बिल्कुल सही कहा कि उनके योगदान में कोई अ, शंका का सवाल ही नहीं उठता। और अ, जो आज दिखाने की कोशिश की जा रही है, ये इनकी राजनीतिक एजेंडा का एक भाग है। जहाँ तक SUBHASH CHANDRA BOSE थे, वो विचारों में समाजवादी थे और कांग्रेस के अंदर भी जो गुट था, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, जो समाजवाद को ज़्यादा मानता था, उसके भी वो सदस्य थे। उसमें यानी नेहरू और SUBHASH CHANDRA BOSE, ये उसके दो महत्वपूर्ण सब, सदस्य थे। इस रूप में नेहरू और बोस की एक गहरी दोस्ती भी थी, उसका आधार ये समाजवादी विचार भी थे। और इसी के चलते आगे जो उन्होंने बाद में, पहले एक इस बात पे कह दूं कि जहाँ तक विचारधारा का सवाल है, हिंदुत्व जो मानता है, SUBHASH CHANDRA BOSE खासतौर से दो मुद्दों पर उन्होंने स्पष्ट रूप से लिखा है।
एक तो हिंदुत्व की विचारधारा ये मानती है कि आर्य यहाँ के मूल निवासी थे, उन्हीं के उत्तराधिकारी हम हिंदू हैं। तो उसके बारे में सुभाष जी का कहना था कि यहाँ आर्यों के आगमन के पहले भी एक बहुत विकसित सभ्यता थी। तो यानी इस बनावटी दावे को वो खारिज कर देते हैं, जो आज ज़्यादा सिद्ध हो गया है कि हड़प्पा मोहनजोदड़ो की जो संस्कृति थी वो आर्यों के पहले की थी, तो ये पहले उसको खारिज कर देते हैं। दूसरा एक बात की बात बता देता हूँ, खास तौर से हिंदुत्व की विचारधारा जो दिखती है वो हिंदू मुसलमान के आधार पे दिखती है। उसके बारे में सुभाष बोस की एक किताब है, शायद ज़्यादा जाने हम जानेंगे नहीं, Free India and her problems. Free India and her problems में वो मुसलमानों के बारे में स्पष्ट रूप से लिखते हैं कि मुसलमान यहाँ आए और यहाँ की सभ्यता संस्कृति का भाग बन गए, नंबर एक। नंबर दो, उन्होंने यहाँ की सभ्यता संस्कृति में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो जो आज आ, इनकी तरफ से विवाद आ रहा है उसके बारे में बहुत स्पष्ट हो गया। अब तीसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 1938 में वो हरिपुरा कांग्रेस के अध्यक्ष बने और अध्यक्ष के रूप में उन्होंने जो एक महत्वपूर्ण काम किया वो ये था कि जो भी लोग हिंदू महासभा या मुस्लिम लीग के साथ संबंधित हैं उन्हें कांग्रेस में रहने का कोई अधिकार नहीं है। कांग्रेस के पदों पर भी नहीं रह सकते, कांग्रेस की सदस्यता भी उनको नहीं दी जाएगी, क्योंकि इसके पहले कांग्रेस ऑलरेडी इसको चर्चा कर चुकी थी, पर उस समय एक गोलमाल माहौल था तो कई हिंदू महासभा वाले, मुस्लिम लीग वाले इसमें घुस जाते थे। हिंदुत्व का जो दूसरा भाग है आरएसएस वाला, वो तो इस प्रकार की राजनीति में था ही नहीं, वो अपनी शाखाओं में से ही लोगों का ट्रेनिंग दे रहा था। तो हिंदू महासभा के बारे में उनकी पहली तो राय ये थी कि ये इसमें इन्होंने इनके कांग्रेस में कोई जगह नहीं है, क्योंकि इनकी राजनीति ये विभाजनकारी राजनीति है। He calls it as a divisive politics. तो ये पहली बात हो गई। दूसरी बात, उन्होंने 1940 में एक स्पीच दिया था झारग्राम में। झारग्राम में उनका एक भाषण है, उसमें उन्होंने कहा कि ये जो हिंदू महासभा वाले हैं ये भगवे कपड़े पहने साधु और साध्वियों का इस्तेमाल चुनाव के लिए कर रहे हैं, और लोग क्योंकि जब इस रंग को देखते हैं तो उनका आदर से सिर झुक जाता है। बोले ये इनके द्वारा किए जाने वाला हिंदू धर्म का एक अपमान है, ये सुभाष बोस जी लिखते हैं। खैर, ये दो बातें तो बहुत क्लियर है कि उनकी विचारधारा जो समाजवादी विचारधारा थी, जिसके खिलाफ गोलवलकर लिखते हैं ना कि हिंदू राष्ट्र के दुश्मन कौन, तो मुसलमान, क्रिश्चियन और कम्युनिस्ट। तो कम्युनिस्ट तो नहीं, तो खैर ये समाजवादी उससे बहुत करीब थे उनकी प्रकार की विचारधारा में। अब जहाँ ये एक और बड़ी मज़ेदार बात शायद हमको नहीं पता होगी, अभी हिंदुत्व की राजनीति के प्रतीक के रूप में जो प्रधानमंत्री हैं वो आए और सब एक काम उन्होंने किया, वो था प्लानिंग कमीशन को एबॉलिश कर देना। अब आपको बात बताता हूँ, subhash chandra bose जब कांग्रेस के अध्यक्ष बने तो उन्होंने एक कमीशन बनाया कांग्रेस के अंदर, राष्ट्रीय योजना आयोग, और इसके अध्यक्ष के रूप में उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को रखा। यही राष्ट्रीय योजना आयोग बाद में जाकर प्लानिंग कमीशन के रूप में परिवर्तित हो गया। तो यहाँ देखिए कि जो एक socialist planning, social welfare planning में subhash chandra bose का बहुत यकीन था। और एक तीसरी बात यह है कि ये दावे तो बहुत करते हैं, पर जहाँ तक हिंदुत्व की राजनीति है, 1942 में हिंदू महासभा, आरएसएस दोनों ने अंग्रेज़ों का साथ दिया। सावरकर ने तो सक्रिय रूप से ब्रिटिश आर्मी को मजबूत करने के लिए रिक्रूटमेंट कराया, और उधर से subhash chandra bose ने अपनी आज़ाद हिंद फौज खड़ी करके अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। तो आप देखिए उसी समय दो चीज़ें हो रही है, subhash chandra bose उधर से ब्रिटिश फौज पे हमला कर रहे हैं और हिंदुत्व के जो पैरोकार लोग हैं वो ब्रिटिश सरकार की मदद कर रहे हैं। तो ये बहुत सारी विडंबना है। पांचवी बात मैं ये समझना चाहता हूँ कि जब बाद में सुबह ये आज़ाद हिंद फौज के लोगों को बंदी बना के लाया गया, प्रिजनर्स ऑफ वॉर, तो उस समय महात्मा गांधी ने इनके इनके लिए अपील की कि आज़ाद हिंद फौज के जो कैदी हैं इनको एक राजनीतिक रूप में ट्रीट किया जाए, क्योंकि ये भी देश की आज़ादी के लिए काम कर रहे थे। तो देखिए उनका भी एक विशालता देखिए, रास्ते अलग हैं पर उद्देश्य एक है, तो उस उद्देश्य के लिए वो भी उसके साथ होते हैं। और कांग्रेस की तरफ से भूला भाई देसाई, कैलाशनाथ काटजू और खुद जवाहरलाल नेहरू वकील के रूप में उनका संरक्षण करते हैं। उस समय हिंदू महासभा, आरएसएस की तरफ से एक भी बयान नहीं आता आज़ाद हिंद फौज के समर्थन में। तो जहाँ तक मेरी समझ है, अगर आज़ादी के आंदोलन के दौरान कोई दो विरोधाभासी विचारधाराएं थी, तो एक तरफ हिंदुत्व की विचारधारा और दूसरी तरफ subhash chandra bose की विचारधारा, जिसके और उसमें कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के लोगों को मैं जोड़ दूंगा, ये पूरी तौर से अंतर विरोधी विचारधाराएं हैं। और विचारधाराओं को मैं केवल इसी आधार पे नहीं कह रहा, उसकी आप गहराई को भी देखिए, आर्यों के उगम के बारे में देखिए, हिंदू मुसलमान संबंधों के बारे में देखिए, और जो जिस प्रकार से अभी आरएसएस ने खड़े किए हैं धर्म संसद और वीएचपी, और जिनके माध्यम से ये चुनाव में जिनका उपयोग करते हैं, उसकी भी उन्होंने उसी समय कितनी कितना कड़ा विरोध किया था। 1940 में उन्होंने इस बात को पहचाना और इस बात का विरोध किया। तो जहाँ तक मेरी समझ है, आपने शुरू में जो टिप्पणी की, ये subhash chandra bose को खड़ा कर, मतलब वो तो उन, ही डिजर्व्स, उनको तो पूरा जितना आदर दिया जाना चाहिए कम है।
जी।
और ये नहीं है, ये जो इनका आरोप है कि भाई subhash chandra bose को भुला दिया गया, वो पूरी तौर से गलत है। आज भी देश में बहुत सारे प्रतिष्ठान हैं जो Netaji के नाम पर हैं, बहुत सारे कार्यक्रम हैं जो उनके नाम पर हैं, और ये केवल एक दोषारोपण के लिए उनको करते हैं और उनको अभी गांधी का कद छोटा करना है, क्योंकि ये दो गुली, दो गुले रास्ते पे चलते हैं। एक तरफ लिप सर्विस गांधी गांधी, दूसरी तरफ मुंह में राम बगल में नाथूराम जो है उनके, उसके आधार पे उनको, जैसे आपने कहा, एक प्रतीक की जरूरत है जो गांधी के समकक्ष या गांधी से ऊपर रखा जाए, उसलिए वो इस प्रकार की जो चीज़ें कर रहे हैं। जबकि अगर गहराई में जाके देखा जाए तो दोनों के विचारों में किसी प्रकार की समानता नहीं है और पूरा एक दूसरे के विरोध में खड़े हैं।
जी। जी प्रोफेसर पुनियानी, क्या ऐसे भी कुछ दृष्टांत मिलते हैं उनके, उन्होंने कुछ कहा हो, कुछ ऐसा लिखा हो जिसमें स्पष्ट रूप से सीधे तौर पर हिंदुत्व के बारे में उनकी टिप्पणी हो, उनकी राय सामने आती हो, या आरएसएस और हिंदू महासभा की जो राजनीति और उनकी जो विचारधारा है उस पर वो सीधे हमला करते हो?
जी, ये खैर आरएसएस तो उस समय ज़्यादा चित्र में नहीं था और हिंदुत्व शब्द भी उतना उस समय लोकप्रिय नहीं था। शब्द तो आ चुका था पर उतना लोकप्रिय नहीं था। तो वो इसको सांप्रदायिक राजनीति कहते हैं और एक बार उनके ब्रॉडकास्ट में वो कहते हैं कि जो सांप्रदायिक राजनीति है वो मुस्लिम सांप्रदायिक राजनीति हो या हिंदू सांप्रदायिक राजनीति हो, ये हमारी राष्ट्र की एकता में एक बहुत बड़ी रुकावट है और देश को आगे बढ़ने के लिए ये बहुत बड़ी आ, मतलब लेखन, उनके लेख का तो मुझे नहीं मालूम, लेख का तो मैंने जो बताया आपको एक हवाला दिया उनके लेख का जहां वो इसका विरोध करते हैं, पर बातचीत में उन्होंने खुले रूप से सांप्रदायिक राजनीति और उस उस समय हिंदू महासभा राजनीतिक क्षेत्र में ज़्यादा थी, उसके विरोध में वो स्पष्ट रूप से कहते हैं।
जी, और बल्कि subhash chandra bose की जो सेना थी, आज़ाद हिंद फौज, उसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई वो सबको बराबर प्रतिनिधित्व देते थे। कैप्टन शाहनवाज का नाम अक्सर आता है, उनके बलिदान को हम लोग याद करते हैं।
जी।
तो ये उनके सोच का ही हिस्सा था जो उनकी सेना में भी झलकता था, उनके कामकाज में भी झलकता था, उनके विचार में, उनकी रणनीतियों में, उनकी नीतियों में।
जी।
कांग्रेस का नेतृत्व जैसा आपने क्या कहा कि वो कर रहे थे, तब भी वो रिफ्लेक्ट हो रहा था। तो उनका कहीं से कोई संबंध हिंदुत्व या हिंदूवादी विचारधारा से नहीं था, वो बिल्कुल उसके अपोजिट खड़े थे।
जी।
तो ये एक बिल्कुल साफ बात है। लेकिन क्या आरएसएस को उनका सैन्य रूप बहुत पसंद आता है?
जी।
क्योंकि आरएसएस संघ जो है वो आ, दूसरे हिंसा हिंसा को कमजोर और कायरों की का अस्त्र मानते हैं और जो हथियारों से लड़े, बंदूक गोलियां चलाए, वो उनके लिए बहुत बड़ा नायक होता है। तो शायद ये आकर्षण क्या इसलिए है सुभाष के प्रति या उन जी।
नहीं, मुझे क्या लगता है कि सुभाष बोस के लिए आकर्षण केवल ये सतही आकर्षण है और क्योंकि सुभाष बोस उस समय पूरी हिम्मत से एक आर्मी को खड़ा कर रहे हैं और आपकी बात में मैं जोड़ के कहना चाहूँगा कि उन्होंने जो आज़ाद हिंद फ़ौज खड़ी खड़ी की, उसमें ज़रा नाम भी ख्याल कीजिए, आज़ाद हिंद फ़ौज, ठीक है? नाम। और तीसरा एक इसमें मुद्दा ये है कि उनकी जो ब्रिगेड्स थी, पहली गांधी ब्रिगेड, दूसरी नेहरू ब्रिगेड और तीसरी मौलाना आज़ाद ब्रिगेड, ठीक है? तो जो subhash chandra bose का उस प्रकार से हिंसक विचार नहीं था, उनका जो विचार था कि भाई अंग्रेज़ों के खिलाफ एक हथियारबंद लड़ाई हो। अब आरएसएस के तो तरीके बहुत अलग ही हैं, उनका तो खैर इससे तुलना करना मेरे ख्याल से पूरी तौर से गलत होगा, पर यह बात निश्चित है कि सुभाष बोस ने जो जिस प्रकार से अपना कद रखा, उन्होंने इसके बावजूद, जैसे आरएसएस ने, जैसे सरदार पटेल भी लिखते हैं, आरएसएस ने लगातार समाज में नफरत फैलाई, उसकी जगह ये प्रेम की बात करते हैं सभी धर्मों के बीच में। आरएसएस ने, आरएसएस से ट्रेंड कार्यकर्ता ने महात्मा गांधी की हत्या की और अपने विरोधों के बावजूद subhash chandra bose महात्मा गांधी को फादर ऑफ द नेशन, राष्ट्रपिता के रूप में संबोधित करते हैं। ये ये ये, ये उनकी एक उदारता, क्योंकि वो वो एक सिद्धांतों के लिए प्रतिबद्ध थे, उनको कुछ खुद के लिए नहीं चाहिए था। उनके सिद्धांतों के आधार पर उन्होंने कभी गांधी जी को कम लेखा नहीं, उनको उनकी जगह दी। और इवन 1942 क्विट इंडिया मूवमेंट को जो हिंदुत्व की राजनीति वालों ने जिसका पूरा जिसके साथ आ, साथ नहीं दिया, ये उसके लिए भी थे कि भाई वो भी एक रास्ता है, मैं तो आज़ाद हिंद फौज बना रहा हूँ, पर क्विट इंडिया मूवमेंट भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है जो अंग्रेज़ों के खिलाफ काम कर रही है। तो मेरे ख्याल से आरएसएस और हिंदू हिंदू महासभा की किसी भी बात से subhash chandra bose की तुलना करना गलत होगा। subhash chandra bose एक सैद्धांतिक रूप से, क्योंकि उन्हें लगा कि हम एक्सिस पावर्स के साथ मिलकर देश को आज़ाद करा सकते हैं, वो उनका मुख्य था। और जबकि इधर मुख्य बात यह है कि एक हिंदू राष्ट्र कैसे बने, मुसलमानों को कैसे दबाया जाए, पुराने मूल्यों को कैसे जीवित किया जाए। अब जहाँ तक ये इसका बहुत आर्टिकुलेशन कहीं उसका लेखा जोखा नहीं है, पर subhash chandra bose के जो मूल्य थे वो तो भारतीय राष्ट्रवाद के ही थे, जिसमें समता और बराबरी और सब धर्मों के प्रति न्याय, सब जातियों को बराबरी का दर्जा, ये सब उसमें था। जबकि हिंदुत्व की विचारधारा इन सब के पूरे पूरे विरोध में खड़ी होकर एक ऐसी व्यवस्था की बात करती है जो पुराने समय में थी, जो ऊंच नीच में थी, जो मुसलमानों से नफरत करना सिखाती है वगैरह वगैरह। तो उसमें तो खैर उनका एक कद और ओहदा और उनके विचार बहुत महत्वपूर्ण है।
जी, तो सुभाष जी का जो जो विचारधारा थी समाजवाद समाजवाद विचार की विचारधारा का एक बहुत बड़ा पहलू धर्मनिरपेक्षता थी। और धर्मनिरपेक्षता नेहरू भी उसी समाजवाद को, उनके समाजवाद का रंग थोड़ा सा अलग होगा, लेकिन जो समाजवाद की जो ब्रॉड डेफिनेशन है उसमें सुभाष, नेहरू सब एक साथ थे और वो सेकुलर थे।
जी।
और ये इस तरह की फोर्सेस जो चाहे वो मुस्लिम लीग हो, चाहे हिंदू महासभा हो, चाहे आरएसएस हो, चाहे इस तरह के दूसरे संगठन हो, वो उनको देश विरोधी ताकतों के तौर पर देखते थे, विभाजनकारी ताकतों के तौर पर देखते थे। इसलिए ये कहीं से भी ध्वनि या कहीं से भी ये समझ नहीं बनाई जानी चाहिए कि subhash chandra bose हिंदू राष्ट्रवाद से किसी तरह से हमदर्दी रखते थे, उससे सहानुभूति रखते थे, उससे इत्तेफाक रखते थे। ये कोई ये भ्रम तोड़ लिया जाना चाहिए।
बिल्कुल, मैं इसमें एक ही बात जोड़ दूंगा कि जहां तक समाजवाद का सवाल है, कांग्रेस के अंदर भी कई लोग थे जो समाजवादी नहीं थे। तो उस समय भी ऐसे कांग्रेस में, जैसे कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी थी, कांग्रेस में दूसरे लोग भी थे जो समाजवादी विचारों में, नेहरू और बोस तो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, जयप्रकाश नारायण भी उसमें थे जो, तो ये लोगों के लिए धर्मनिरपेक्षता तो स्टार्टिंग पॉइंट है कि आ, कि आप अपने आप को एक नागरिक के रूप में देखिए और आपका धर्म जो है वो आपके साथ जरूर चलेगा, पर जहाँ तक नागरिकता का सवाल है, सबकी नागरिकता एक बराबर है। तो उसमें समाजवाद और और इसका भी ख्याल रखिए, नेहरू जब ये सुभाष बोस जब कांग्रेस से अलग हुए तो उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक बनाई और ये फॉरवर्ड ब्लॉक वेस्ट बंगाल में लेफ्ट फ्रंट का इतने सालों तक हिस्सा रही। तो और ये जिन कम्युनिस्टों को हिंदुत्व की राजनीति एक हिंदू राष्ट्र का दुश्मन मानती है, तो उस प्रकार की एक पार्टी का निर्माण तो सुभाष बोस ने भी किया, वो भी हमें नहीं भूलना चाहिए।
जी, तो कुल मिलाकर एक ऐसी राजनीति का हिस्सा है सुभाष को इस तरह से महिमा मंडित करने के पीछे कि एक तस्वीर लगा दी, एक एक आयोजन कर दिया, किसी संस्थान का नाम उनके नाम पर रख दिया, एक मैसेज देने की कोशिश हो रही है कि कांग्रेस राज में उनको वो सम्मान और वो प्रतिष्ठा नहीं मिली जो हम देने जा रहे हैं, जबकि ऐसी बात नहीं थी। दूसरा, इसके जरिए वो गांधी और नेहरू के कद को छोटा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा चिढ़ उन्हें इन दोनों नायकों से है। इन नायकों को अगर परिदृश्य से हटा दिया जाए तो शायद उनका काम आसान हो जाएगा। तो इस तरह की राजनीति का जो खेल चल रहा है उसे समझने की जरूरत है और इतिहास को सही परिप्रेक्ष्य में तथ्यों के साथ अगर नहीं देखा जाएगा तो आप गच्चा खा सकते हैं। कोई और तथ्य आप जोड़ना चाहें तो?
एक मैं जोड़ना चाहूंगा कि अभी तो subhash chandra bose के जो जितने पेपर्स थे वो सभी पब्लिक हो गए हैं, पर इसके पहले इन लोगों ने कई डॉक्टर लेटर सर्कुलेट किए कि भाई नेहरू ने सुभाष बोस का विरोध किया, उनको क्रिमिनल ऑफ वॉर कहा, प्रिजनर ऑफ वॉर कहा, वगैरह वगैरह।
जी।
ऐसा उन्होंने बहुत पहले नफरत फैलाने की कोशिश की नेहरू के खिलाफ भी। और जब अभी उनके पेपर्स आ गए हैं तो आल्ट न्यूज़ ने उसके बारे में बिल्कुल क्लियर कर दिया कि नेहरू भी सुभाष बोस का उतना ही आदर करते थे जितना सुभाष बोस उनका करते थे। एक पत्र का मैं आपको हवाला देना चाहूँगा जो subhash chandra bose ने नेहरू को लिखा। ऐसे ही मतलब हमें समझना है ना कि ये आपस में राइवल्स थे कि दोस्त थे।
जी।
तो सुभाष बोस उसमें बहुत प्यार से लिखते हैं कि मैंने सुना है कि आप मसूरी गए हैं, ये बहुत अच्छी बात है, आप कहाँ इतना काम करते हैं, मुझे तो समझ में नहीं आता कि आप इतना काम कैसे कर सकते हैं, थोड़े दिन आराम कीजिए, उसके बाद आपको दूसरी मीटिंग में जाना है। पर अगर आपके पास ये चार पांच किताबें हैं, वो किताबों की लिस्ट देते हैं वर्ल्ड हिस्ट्री के बारे में, इंडिया के बारे में, तो मुझे भेज दीजिए, मैं, पर एक साथ मत भेजिए, एक एक करके किताब भेजिए, मैं इसको पढ़ूंगा। और आप अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, मैं आपके स्वास्थ्य के बारे में चिंतित हूँ। तो ये पत्र पढ़ के तो किसका हृदय नहीं पसीजेगा। और ईमानदारी से कहें तो उनकी दोस्ती, भाईचारा, कॉमरेडशिप, वो इसमें बहुत क्लियर झलकती है।
जी, और इस रिश्ते को शायद वो नहीं समझ सकते हैं जिनकी नज़र में सत्ता है और एक घृणा और हिंसा से वो लबरेज हैं और अपने उसी के दम पर अपने अभियान को आगे बढ़ाना चाहते हैं सुभाष के नाम का इस्तेमाल करते हुए। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर पुनियानी आज की बातचीत के लिए। धन्यवाद आपका। नमस्कार।
satya hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।